आपको दोस्तों आश्चर्य नहीं करना चाहिए यदि अगर आपको मैं कहूँ कि आप जैसा सोचोगे वैसा ही म्यूज़िक मात्र एक क्लिक करने से आ जाएगा, क्योंकि अभी का ज़माना ऐसा ही है। एक बहुत ही प्यारा सा सॉफ्टवेयर हिट एंड मिक्स का RipX DAW, जिसमें एक बहुत ही ऐसा आधुनिक फीचर है जो आपके बहुत काम आ सकता है यदि अगर आप म्यूज़िक बनाते हैं तो। ये कुछ इस प्रकार से इसका DAW का मेन इंटरफेस है, जिसमें जो आप एक बार रफ आइडिया देख सकते हैं। मैंने एक पहले भी वीडियो बनाया था जिसमें ऑटोमेटिक ये एक गाने के बहुत सारे लेयर्स कर देता है आपको मदद करने में। फिर आप अपने तरफ से भी अगर आप कोई म्यूजिशियन है, अगर आप कोई सिंगर है, कराओके बनाना चाहते हैं तो बहुत ईजिली वन क्लिक में ये सारी चीज़ें कर देता है। इसका 21 डेज़ का फ्री ट्रायल है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके इसे यूज़ कर सकते हो। कैसे करना है यूज़ वो बता देता हूँ। ये यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा जिसमें जो ये ब्रेन वाला आइकन है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये जो दूसरे पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएगा, जिसमें स्टेपल ऑडियो का जो बटन है उस पर हम क्लिक करेंगे। अब ये करेगा क्या, आपको जैसा भी म्यूज़िक बनाना है वैसा आपको डिस्क्रिप्शन उसमें लिखना है। डिस्क्रिप्शन मान लीजिए अगर मैं आपको गाइड से समझाऊँ तो आप अलग अलग गाने की कैटेगरी होते हैं, आपको कौन से कैटेगरी का सॉन्ग बनाना है आप उसमें BPM लिख सकते हो कि इस BPM का ये ट्रैक होना चाहिए। आप पर्टिकुलर उसमें इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट कर सकते हो कि ये इसमें इंस्ट्रूमेंट हो। आप कोई बैकग्राउंड उसमें म्यूज़िक या फिर बाद में कोई मान लीजिए साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप उसमें लिख सकते हो। तो नॉर्मली आपको डिस्क्राइब करना है कि आपको कैसा म्यूज़िक चाहिए यहाँ पे, है ना। तो मान लीजिए मैं लिखता हूँ यहाँ पे example lofi, slow lofi, lofi क्या कहते हैं जो आजकल म्यूज़िक चलता है, लोफाई। BPM मान लीजिए 100 का चाहता हूँ मैं, और हैप्पी वाइब करना चाहिए ये, इसमें थोड़े बहुत ड्रम्स हों और गिटार सेक्शन भी थोड़ा बहुत हो तो अच्छा लगेगा। अब नॉर्मली मेरे को यहाँ पे जनरेट पे क्लिक करना है और मैं जैसे ही जनरेट पे क्लिक करूँगा तो ये कुछ समय लेगा अपना 1 से 2 मिनट, और आपको ये ट्रैक AI की मदद से आपको बना के दे देगा। अब ये जो ट्रैक है ये जैसे ही बन के आएगा तो आप इसको हमारे DAW जो है RipX Pro, इसमें आप जैसे डालेंगे तो ये सॉफ्टवेयर अभी सबको अलग अलग कर देगा। ओके, तो इसने यहाँ पे म्यूज़िक बना दिया है। अब इसको आप डाउनलोड कर सकते हो MP3 में, और ये यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा थोड़ी देर में। ये डाउनलोड हो गया। अब इसको मैं ये जो DAW है इसमें डालता हूँ इसको। अब ये क्या करेगा, ये DAW इसकी वॉइस अगर इसमें कुछ वोकल है तो इसको अलग कर देगा, इसमें कोई अदर साउंड इफेक्ट है सबको अलग अलग सेपरेट कर देगा। और इसे सेपरेट करने को ये कहता है rip करना। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, अपना निश्चित 2 मिनट का ये समय लेगा और सभी जो फाइल्स हैं उनको अलग अलग लेयर्स में डिस्क्राइब मतलब कर देगा, जिससे डिवाइड कर देगा। जिससे आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आपको गिटार वाला पार्ट नहीं सही लग रहा है तो आप उसको म्यूट करके अपना खुद का कोई एलिमेंट आप इसमें डाल सकते हैं। आप इसमें सिंगिंग कर सकते हैं, आप किसी भी इसके जो मिड हैं, इसके जो हाई हैं, इसके जो लो एंड है, उसको आप एडजस्ट कर सकते हो। तो मतलब आपके पास बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं, हर एक लेयर को बारीकी से छेड़ना और उसमें अपने हिसाब से एडिट करना। डायरेक्ट इस प्रकार के टूल्स से आपको देखो ह्यूमन टच तो नहीं मिलेगा, कहीं ना कहीं आपको ऐसा मिस होता हुआ लगेगा इमोशंस, लेकिन वो सेम चीज़ को आप एडिट कर सकते हो अपने DAW में लाके। अब जैसे देखो मान लीजिए ये यहाँ पे आ गया है, इसको मैं प्ले करता हूँ, सुनते हैं। इसके आप अलग अलग इंस्ट्रूमेंट को भी सेपरेटली सुन सकते हो। जैसे मान लीजिए ये किक है, इसको अगर आप सोलो में सुनना चाहते हो तो, है ना, इसका गिटार वाला पार्ट, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए आपको कुछ अपनी तरफ से ऐड करना है, तो मान लीजिए यहाँ पे मैंने अपना कीबोर्ड, मिडी कीबोर्ड इसमें जोड़ा हुआ है और इसमें हम अगर कुछ भी एलिमेंट ऐड करना चाहें एज आ एग्जांपल, तो यहाँ पे मैंने अपना जो कीबोर्ड है वो कनेक्ट कर लिया है, आप सुन सकते हो DAW में। इसमें एक बार आप रिकॉर्ड भी कर सकते हो सेपरेटली, एक बार प्रैक्टिस भी कर सकते हो। स्केल इसका फाइंड करके अपने बीच में आप कोई मेलोडी ऐड करना चाहते हो, किसी Chords को आप चेंज करना चाहते हो, है ना, एग्जाम्पल जैसे। अब जैसे जैसे मैं प्ले कर रहा हूँ वहाँ पे देखो मेन होम पेज पे बार बन रहे हैं अलग अलग, है ना, कुछ इस प्रकार से। तो कुछ इस प्रकार से इसमें कोई रूल्स स्पेसिफिकली नहीं है कि कैसे आपको क्या क्या करना है। Music है, Music में सेपरेटली कोई रूल्स नहीं होते, बस स्केल में रहो और जितने ज़्यादा इसके टूल्स हैं उनको आप यूज़ करो, उतना ही आपका जो Music है वो आसान तरीके से आप बना पाओगे जो भी आप माइंड में सोच रहे हो। बाकी के DAW से अगर कंपेयर करें तो वैसे इसका कोई डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं है, लेकिन एक चीज़ इसमें अच्छी ये लगी कि बहुत सारी डिटेलिंग आप किसी भी Music में देख सकते हो इसमें, और जो इसका मेन AI के जो इसके फीचर्स हैं, जो ऑटोमेटेड है सारी चीज़ें, वो आपको बहुत हेल्प करते हैं अपने Music को बहुत जल्दी बनाने में और किसी चीज़ को बहुत ही बारीकी से समझने में, है ना। तो आपको अगर पसंद आए और अगर आपको यूज़ करना है ये, तो डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एक बार कोशिश ज़रूर करिएगा, बाद में आपकी इच्छा आपको आगे इसके साथ रहना है या नहीं। 21 डेज़ का FREE trial है और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाकी जो अधिक जानकारी के लिए आप इनकी वेबसाइट के ऊपर भी विजिट कर सकते हो, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपको अगले किसी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ध्यान रखें, नमस्ते।